मिश्मिलाय याराहिम अस्तुदेंस असलामौ अलेकम कैसे आप लोग की ओए तो सुदेंस तुदेंस तो इस्टूज़ेंस तुदेंस तुदेंस च्राट हुआ आपको इस निए और स्क्राइब करने के डिस्टोंट जो में एक एटराइशन में तो तो नुमर बाने और पार्ट नम्र जो आपके सामने लिखा है तिस पार्ट नम्र त्रीं बाते जिस्टोंट एक पार्ट नम्र 5ार्ट तालर डाका बाते हैं तो पुरे स्टन नम्र दोटल हैं तो खोना expect तो अब किस्टोंट यहां तो ट्म किस्टोंट इस सिंव पार्ट यह उम्र। में से मैं करूगा तो यह पार्ट थोड़ा सा अप्रेक्शन पार्ट कर दिया बाकिक पार्ट नुब वाइं तो प्रेटिक इसी मैंट से होंगे तो प्रेशान भी ज़रूरत नहीं तो देखें जी हमारे पास असर इक्सपेशन अश्या एक्सपेश्शन हुआ है 1 और 16 E 2-1 1 तो फैफ्राइब करने के लिए था है स्केर séshot काक इसके जो कि स्केर Tatsu करने के लिए अब श्रह करने आप जै कुछ मेन को चांद है नो कुछे स्कार कर दें कि पर स्क्राड मना आई च किस तरह मझा देखें student 1 over 16 x square है इसको हम देख सकते हैं 1 over 4 x whole square कैसे 1 किसका square होता है 1 का 16 किसका square होता है 4 का इसी तरीक़्े से आपको क्लास पर यह जिए फॉर्मॉला का पर पहले हैं भी फिर बाइस कहूं कि जब इस तरीक़्े से आपके पास एक पॉर्मॉला एक्स्टेंशन पाउन है वो दूरोत है आपने उसे चुछ है क्लोस करने के लिए क्लोस करने के लिए हमें क्या करना पढ़ता है 1st value then last value है कि आपके पास पूरे एक्स्प्रेशन में दो complete squares होने चैनल 2 complete squares होने चैनल 2 complete square is a square of 1 over 6 y whole square require अशा अब next देखें एक क्या बनता है A square plus B square अब जो कि यहां पर minus A पर center पर पिर क्या है गा minus 2 A T आएका अगर यहां पर plus प्लेस हो तक मिल क्या नहीं था plus 2 A T So minus 2 2 हम पाढ़ते का और A की value G हमार पास क्या बन चुकी है 1 over 2 X and B की value क्या बन चुकी है 1 over 6 Y Students देखें आप इसको check करने के लिए कि क्या यह मैंने sacred price की आप देखनें कि लिए आप इसको solve करें तो दबालाईगी कि एक्स्पेशन मनता है तो check करते है 1 का square 1, 4 का square 16 उसके बार अगर इसको solve करें तो 2, 1 the 2, 2 the 4 अब यहां पर 2 रहेगा 6 2 से multiple आब तो 12 बन चाब X Y then 1 over 6 Y open करेंगे तो इसकी क्या बनेगा 1 over 36 तो देखेंगे यहां पर आप देखेंगे कि इस ताइम मारता से formula बना हुए यह है A square minus 2AB plus B square that is equal to A minus B whole square तो अब इसको जब आपने close करना है तो आपने value किसकी लिखनी है A की A कि इसको show कर रहे है 1 by 4X minus formula का बीकिए value क्या होगी then Last value 1 over 6 Y whole square तो यह आपने students क्या किया इसको square में change लिया Expression को square में लेकर आए है अब हमने चोटे root 5 करने है तो क्या करेंगे आपने statement mention करने कि taking square root square root के लिए आप क्या लखेंगे under root 1 over 4X minus 1 by 6 Y whole So you will answer क्या आजएगा 1 by 4X minus 1 by 6 Y जब आप square root करते हैं आपके साथ sign आप लिए इसके साथ इना आपके साथ इना आपके plus minus तो students यह आपका क्या final answer है Simple very simple question है एक नहीं में complication volume नहीं है तो present is आप होने इसके बार की parts नहीं कर आपके one two three मैंने करवा लिए four or five वो भी इसी method से होंगे just squares complete होने problem is यह जहीं पे रखने है कि square हम लो कैसे complete कर सके हैं आप में देखने हैं कि term के अंदर पूरे expression के अंदर two computers पे जाते होंगे पास फॉर्डों के बोने शाहिए तो students अब यह प्रस्ट हो गया अब जहांपे category change है जैसरा एक part number six और part number seven change है तो पे से एक part नहीं करवाद है तो इसको raise करते हैं देखें यह part number six है मौने पास x plus one by x whole square minus four into x minus one by x और साथ बस्ने bracket में लिखा के x not equal to p क्या कैसी तो के बाबर ने कुए है अब student response है simply solve करना है अब देखें भी कैसे solve होगा अब आपने क्या करना है जी यह expression है आपको के पास इसको square में लेकर आना है square में लाने के लिए आपको यह कर सकते हैं यह आप इसना square open करें square अगर इसका हम open करते हैं तो यह string शोकर रहे a plus b whole square क्या शोकर है a plus b whole square अगर a formula है इस पर हम लगा देखें a plus b whole square किसके प्रावर होता है a square plus 2ab plus b square किसके उपर हम यह formula type कर रहें वस्वेरी शोकर रहे है x को और secondary शोकर रहे है x को तो देखें students यहाँपर पर क्या बनेगा a square की जगह क्या आजएगा x square plus 2a की जगह क्या आजएगा x और b की जगह 1 over x और फिर b square यानिके 1 over x square और यह expression आपने as it is वैसे बिखेंगे minus 4x minus 1 by x अब next क्या होगा जी x square एक से एक से क्या होगा कट जाएगा x square को separate करने और यह क्या बिखेंगा plus 2 minus 4 into x minus 1 by x ठीके students अब यह हम अपर अगर हम लेट करने के यह जो हमारे पास x minus 1 by x है यह किसके correct हुआएगे ठीके तो अब जोगे हमने square को evaluate करने हैं तो क्या करेंगे both side square लेगे square on both side तो यह क्या बनेगा x minus 1 by x whole square equal to y square तो देखे students क्या बन जाएगा x minus 1 by x whole square इसको अब आप open ही करते हैं तो formula अब चुके plus था तो a plus b whole square open हुआ अब यहां पर चुके minus आ रहे तो अपन होगा a minus b whole square तो वह किसके एक बन आ जाएगा x square minus plus 1 over x square minus 2 difference कहां पर आता है जिस इस 2 पी यहां पर plus 2 था तो यहां पर क्या आगे है minus 2 equals to y square अब अगर हमने x square plus 1 over x square चुके हैं हमारे पास मुनूद है उसको evaluate करें तो देखें x square plus 1 over x square minus 2 opposite जाएगा तो क्या हो जाएगा y square plus 2 अब अब क्या काम करते हैं अब आप क्या काम करते हैं y की values equation one over put करते हैं x minus 1 over x x square plus 1 over x square तो देखें x square क्या पर्दर होगा अब यहां से आपने वाट से समझने हैं x square plus 1 over x square अब यह किसके equal है y square plus 2 तो किस portion की जगा इस portion की जगा मैं क्या कर रहा हूं किसकी value put करते हैं अब x square plus 1 over x square की जगा जब इसकी value तो आजएगी तो वो क्या बनेगा y square plus 2 क्या होनेगा y square plus 2 उसके बाद देखेंजी से आगे क्या है हमने क्या काम दिया इसकी जगा यह value put कर दी y जो कि यह x square plus 1 over x square की जगा y square plus 2 की जगा तो इसकी जगा हमने y square plus 2 put किया यह plus 2 बैसे की आगया उसके बाद क्या है तो y square minus 4 y over 2 plus 2 क्या हो जाएगा 4 अब इसको complete करने y किसका square होगा y का 4 इसका complete square होगा 2 का तो यह बन गया a square plus b square minus 2 formula का a की value y और b की value 2 तो यह किस चीज को show कर देखेंगा a square minus 2 a b plus b square किसके equal होता है a minus b whole square के तो यह क्या बनेगा a की जगह आपको कर दोगे minus b की जगह क्या पूट कर दोगे so it will become y minus 2 whole square students यहां पर आपको एक और ताम करना पड़ेगा क्योंके आपके पास y मौजूद नहीं था आपने तो यह अपना custom solve करने के लिए easy pattern से यह आपने y की help देजी अब चुके आपने बताना है y minus 2 x minus 1 by x y is equal to x minus 1 by x तो इसका मतलब है हम इसमें y की variable कर देंगे इसमें तो यह क्या बन जाएगा x minus 1 by x minus 2 2 by x एसे और साथ फ़तरगा गढ़ा देगे whole square गढ़ा देगे तो अब देखेंगे expression square भी तो गया नहीं स्क्वेर पाम्त है next then THREE statement स्क्वेर रूप स्क्वेर रूप में निखेंगे x minus 1 by x minus 2 whole square और साथ यह आग्या प्लस माइने x minus 1 by x minus that is your final answer तो नहींद है मुझे कि आप ये बस्तन समय आगया और आप इनी पर कर दिया नो तो आप जो है मैसा इटक्ट कर सके हैं तो students ये ता आपका बस्तन नुमबर 7 अब इसी का next part यानि ये part number sorry, part number 6 मेने पर कांद दिया next part number 7 में इसी फैर्टन से आपको में solve कर देलें आगे next year part number 8 और part number 9 अब देखें part number 8 और part number 9 दोनों same है एक किस्तन में solve कर देखें तो इसको मुझाब जेके हैं race हादी, part number है, हमारे पास 8 x square plus 3x plus 2 into x square plus 4x plus 3 into x square plus 5x plus 6 students, अब इस question को अमने कैसे सॉल करने टेकिन टीन हमार पास, उन्होंने अगर हम इनको सॉल करें, अब फेक्टराइस करें अब फेक्टराइस के वही मैधड के मिल्कम ब्रेकिंग है या फॉर्मॉला कॉम्टराइस के नहीं होगा इसमें चुके x square complete square and एक टू complete नहीं है इसी तरह के x complete square and 3 complete नहीं है x here and 6 complete नहीं है तो फिर क्या होगा? मिल्कम ब्रेकिंग होगी मिल्कम ब्रेकिंग में देखेंगी हमारा पास है x square plus 3 x plus 2 अब इसमें आपको दुवारा कोई बात क्या आप करो के यह तरह का product करें यह समने हम आपको दो नमर ऐसे चाहिए इसको multiply करें कर 2 आए प्रेकिंग होगा आप लोगों को कुछ भी पता चलगे होगा कि 2 1s को होता है 2 plus 1 क्या होगा? 3 x square plus 2 x plus x और साथ में क्या रदेगा नेगे वाला? 2 यहाँ पे इस तो देखें क्या चाहिए 3 product से 3 plus 4 3 plus 1 क्या होगा? 4 यहाँ पे देखें यहाँ पे देखें जी 6 है दोन अबर ऐसे चाहिए जिनको multiply करें तो 6 है और उनको add करें तो क्या आना चाहिए 5 क्या है 5 क्या बढ़ेगा? x square plus 3 x plus 2 x plus 6 क्योंकि 3 to the 6 and 3 plus 2 क्या होगा? 5 अब आप नहीं पेसे common निकालते हैं तो x इन दोनों में से common आएगा remaining क्या मज़ेगा? x plus 2 यहाँ पर कुछ common ना हो one common होता है तो one common आएगा तो अंदर क्या आज़ेगा? x plus 2 इसमें से अगर आप लोग common निकालते हैं तो क्या x common आएगा? और अंदर क्या आज़ेगा? x plus 3 यहाँ से one common आएगा और अंदर क्या बनेगा? x plus 3 next देखें जी again x common अंदर क्या आज़ेगा? x plus 3 और उसके बाद यहाँ से two common आएगा तो क्या आज़ेगा? x plus 3 अब next क्या आगा होगा जी? अब इनके common factors आपको लिखेंगे x plus 2 common है x plus 1 uncommon इनके लिखेंगे तो x plus 3 common है और x plus 1 uncommon है किसी प्रीके से वहाँ से लिखेंगे तो x plus 3 common है और x plus 2 क्या है? Uncommon है अब लेकिन इस्टूनर्स आपके पास यह एकके factors आचके हैं अब जो सेम factors आपको क्माइन करने ने जिसला एक x plus 2 है और एक x plus 2 है तो हम इसको लिख सके है x plus 2 whole square whole square means कि यह वाल बस 2 x plus 2 है अब उसके बाद x plus 1 इदर भी है और इदर भी है हम इसको लिख सके है x plus 1 whole square और इसी 3 किसे x plus 3 और यह भी x plus 3 तो इसको भी लिखात आप सकते है x plus 3 whole square अब next क्या करेंगे अब हम इनको जो है वो square root यादि के हमने find करने तो उसके लिए हम क्या करना पड़ेगा इनको एक square में लिखना पड़ेगा हम इसको लिख सकते है x plus 2 into x plus 1 into x plus 3 और यह हमने mention कर दिया इसका whole square whole square means यह square इसका भी है इसका भी है और इसका भी है तो फ्रुटेंट्स की क्या बन जाएगा आपके पास 15 जवाबने square हुई यह क्या आजएगा x plus 2 x plus 1 और x plus 3 यह आपने लगा दिया whole square और यह आजए आपका square root तो यह से कट जाएगा तो आपके पास answer क्या बनेगा final देखें कि plus minus qt square root है तो x plus 2 x plus 1 और उसके साथ-साथ x plus 3 तो यह सुनेट्स आपका final क्या है answer ठीक है तो देखें इक आपके पार्डम बनाईना आप लोगोने solve सकते हैं तो आइटिंग्सों के एक अपके रिखेंट नहीं है जबस्ता आपकोने वही आपके concept एक तरह के रिवाइज हो रहे हैं तो आप पीए सेक्टर्स में अच्छे से पढ़ शुके हैं प्रेक्टराइज कैसे करने हैं प्रेक्टराइजिशन के आपके सारे methods पता हैं तो अब नेक्स्ट इंशाला हमारा जो नेक्स लेक्टर होगा हो इसी exercise का आज हमने प्रेक्टराइजिशन method square root factorization के जरीए square root find की है next आप जो हमने square root find करना होगा mode begin method से करेंगे तो अब आप अपने question number 1 जो आपकी राज़की कीडाईएज है आप लोगोंने question number 1 है और इसके part 1 से लेकर हैं जी 9-10 ये सारे parts आप लोगोंने practice भी करनी है और इसके साथ साथ इंका भूबत भी करने ना है ठीके thank you so much Allah आफेस